कि मुर्थका नहीं सकती ठोकरे गिरा नहीं सकती अगर जीद हो जीतने की तो हार भी आपको हरा नहीं सकती तो नमस्कार पेरे साथियों आप सभी का स्वागत और रभिनांदन आपके इपने इस यूटूब चनल आलिया एक्जाम कीज़वें साथियों CET 10 प्लस 2 भरती प्रिक्षा को लेकर के राजस्तान इत्यास के अंदर आजपन चोता टोपिक पढ़ेंगे इसमें मेवाड का गुहिंद राजवन सजो हैं इसके महत्तपोन प्रसनों की चर्चा करेंगे यहाँ पर 30 प्रसन होंगे और आप इस साथ में अपना मुल् सब्सक्राइब करते हैं पहला प्रसन के साथियों प्संदे इकते हैं महरंण प्रताप को समझाने है तू यहां चोथी वार टोडर मेर्मल को बीज़े थो बीज़े था ओप्सन है दिसंबर 1532 जुमन 1572 जुमन 1572 सितंबर 1572 और दिसंबर 1573 इसवी तो एक एक को देख लेते हैं देखो सबसे पहले जो बेज़ा था सश्ट मंडल वो था जलाल खांव इसको बेज़ा था सरव पर्तम जलाल खांव को बेज़ा था ठीक है जलाल खांव को बेज़ा था कब बेज़ा था 1572 में ठीक है 1572 इसवी में यह नवंबर 1572 इसवी के अंदर जलाल खांव को बेज़ा था दूसरी बार जो बेज़ा था हो बेज़ा था मान सिंग को ठीक है किसको बेज़ा था दूसरी बार मान सिंग को मौहांद सिंह कच्वाब को बचा दूसरी बार ठीक है और यह बहुचा दा जून 1513 को बचा जून 1513 को ठीक है 1513 तीसरी बार जो बहुचा दा साती हो यह बहुचा था बगवन्त दास को इसको बेजा बगवंत दास को बेज़ता है यह कब बेज़ता तो दिसंबर 1523 के अंदर सुरी सित्तंबर 1523 के अंदर बगवंत दास को बेज़ता सित्तंबर में ठीक है सित्तंबर 1523 को और जब चोती बार टोडरल में बेज़ता तो दिसंबर 1523 को बेज़ता ठीक है दिसंबर 1513 को टोडर्मल को बेज़ेता चोती बार तो यी करमा आप याद रखेगा सबसे पहले जलाल खा फिर मान सिंग फिर बगवन तदास पिर आ जाएगा कौन सा टोडर्मल ठीक है तो सबसे पहले 1532 फिर 1533 फिर 33 तो इस प्रकार से इसका राइट आप सबसे जाएगा उप्शन नुबर 4 दूसरा परसंदे की साथियों मोगल मारवाड संगर्स चिड़ने पर मेवाड के लिए मेवाड के किस महराण ने मारवाड का साथ दिया था राज सिंग पर्थम, अमर सिंग पर्थम, जगत सिंग पर्थम, संबू सिंग पर्थम तो राइट आंसर जाएगा राज सिंग पर्थम कौन सा है राज सिंग पर्थम तीसरा प्रसंदे के साथियों निमन में से किसने खानवाई की उद्ध में रणा संगा का पक्स बदलकर बाबर का साधिया था रावत रतन सिंग, बाग सिंग, सलाधित वर, वीरम देव, मेड़तिया तो किसने खानवाई के दुमें अरणासंगा का पक्स बदलकर पाबर का साधी आ था तो यहाँ पर आजाएगा सहल दी तवार ठीक है चलिए अगला पर संदी की चार नंबर मेवाड वाय मारवाड के मद्दे आवल बावल की संदी का भूई थी आवल बावल की संदी 1453 2553 3552 1561 1561 तो राइट अंसर के विएगा यहाँ पर 1453 252 एक नंबर ठीक है तेक 1553 252 में हंसा भाय किम मद्देस्ता में मद्देस्ता से मेवाड वं मारवाड यानि कुमभावा जोदा की बीच में यह संदी वी थी और इस जो यह संदी हुई थी इसमें सीमा निर्दारन स्प्रकारवा था कि जहां तक आम यानि आवल के पेड़ होंगे वहां तक तो मेवाड और जहां तक बंबूल के पेड़ होंगे वहां तक जोद प्रयानी मारवाड का भाग माना जाएगा तो यह 14 सत्रेपन इसमें संदी हुई थी आवल बावल के संदी पांच नमबर प्रसन है कि मेवाड के किसासक के समय जावर में चांदी की खान निकली थी उदेज सिंग राणा लाखा शेत्री सिंग राणा हमीर तो क्या जागर राइट अंसर राणा लाखा ठीक है लाखा के सासनकाल में जावर में चंदी की खान निकली थी चटा परसन है अकबर के द्वारा महरना परताब को अधिनता के लिए समझाने हैं तु भेजे गए विक्तियों का सही करम है अभी मैंने पहले बताये था आपको पहले परसन के अंदर तो बताये जलालखा मांसिंग परतम टोडरमल बगवंत अदास दूसरा है बगवंत मांसिंग परतम बगवंत अदास जलालखा चोता है जलालखा मांसिंग परतम बगवंत अदास और टोडरमल तो करम है ने आपको पताये था पहले परसन के अंदर क्या हो जाए गए आपर सबसे पहले जलालखा को फिर मांसिंग परतम को फिर बगवंत अदास को फिर टोडर तो क्या हो जाएगा राइट आंसर दीवेर के युद्धिगों का था कौन से युद्धिगों दीवेर के युद्धिगों मेवार का मेरा था न का था किसने का था करनरा जैम्स ठोड़ देए आठ नमबर परसंद देखें तेरा सो तीन इस्यू में चितोड विजित कर अलावदिन खिलजी ने उसका नाम क्या रखा था तेरा सो तीन में किराबाद किजराबाद जलालाबाद या फिर खिलजी बाद है तो आपर राए टांसरी आउ जाएगा खिजराबाद है ठीक है अलावदिन खिलजी ने चितोड़ पर आक्रमन के था तेरा सो तीन में और जीदने के बाद में अपने पुद्र किजरगा कि नाम पर इसके देख था मेवार के किस महारान ने की थी संग्राम सिंग दिते जगत सिंग दिते राज सिंग दिते भीम सिंग तो राइट आंसर क्या जाएगा है यापर जगत सिंग दिते कौन है जगत सिंग दिते प्रस्ट नमबर दस है मेवार के किस महारान को ग्रेड कमांडर सरदार सिंग, स्वरूप सिंग, भीम सिंग और फिर संभू सिंग तो मेवार के किस मारणा को ग्रेड कमांडर ओब दी, स्टार ओब दी इंडिया की वादि दी थी तो वह ता संभू सिंग ग्यारा नमबर प्रसन है, चित्तोड गड़ी के पर्थम साके किस में, रतन सिंग के सिंग के सिनापती की रूप में महत्ता पुन भूमी का किसने निवाई थी जेमल कल्ला राठोड, जेता कूपा, गोरा बादल, जेमल फत्ता तो यहाँ पर महत्त पुन भूमी का निवाईने वाले कौन थे, गोरा बादल, देखो, चित्तोड का जो पर्थम साका वाता, तेरा सो तीन में, कब वाता, तेरा सो तीन एशु में वाता, ठीके, पहला साका, जिसमें अलाओ दिन खेल जीने चित्तोड पर आकरमन किया था, और जिसमें ये गोरा बादल क्या हुए थे, मारे गए थे, बारान नमबर परसन है, ये चंपान नेर की संदी कि इन राज्यों के मद्दे हुए थी, कौनसी संदी, चंपान नेर की संदी, गुजरात वे उद्यपूर, कुंबलगर वे जोधपूर, मालवा वे गुजरात, जेपूर वे जोधपूर, तो चंपान नेर की संदी हुए थी, मालवा वे गुजरात के बीच में, ठीक है, मालवा वे गुजरात की बीच में, परसन नमबर 13 है, भूत अला का युद्धि किनके मद्दे हुआ था, जेतर सिंग वे इलतुतमिस, समर सिंग वे इलतुतमिस, जेतर सिंग वे इलतुतमिस के बीच में, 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 जेतर सिंग वे इलत चुद्धर नम्बर परसन है हल्दी गाटी के युद्धी के बाद निम्लिक्त में से किन शनन नाइकों के नेतरतों में आकपर ने महारना परताब की विर्दु सेने का भियान भेजे थे अबदुलरहीम खान एकाना साहब बाजखा जगनात कच्वा अपर्युक्त सभी तो क्या उजग रहे टांसर अप्शन नम्बर चार अपर्युक्त सभी चले परसन नम्बर पंद्रा देखो नेम्लिक्त युगम को सुमेलित कीजिये एक तरफ है परमो की युद्ध और इनका वरस दिया गया है तो कौन सा युद्ध कब वोत है इनको सुमेलित करना है देख करते हैं इसको खातुले का युद्ध कभ लड़ा गय था 1527 में इसके बाद में घहागरून का युद्ध कभ लड़ा गय था 1529 में लड़ा गय था पंदरा सो 20 में लड़ा गया था इसके बद में बयादा कई दिल लड़ा था STUD. में घृटके है तो ये इस प्रकार्स चीन मेली तो जाएगा दो एक चार तीन ठीक है तो एक चार तीन कहां पर है ओप्स नूबर दुसरा ठीक है चलिया नेक्स परसंट देखते हैं शोड़ा नंबर निमन में से महारना परताव का प्रशिद्य दिरबारी पंडित कौन था विद्यादर रामचरण जयनकबठ चक्रपानी मिस्र महारना परताव का प्रशिद्य दिरबारी पंडित कौन था चक्रपानी मिस्र चलिया नेक्स परसंट देखते हैं शोड़ा शोड़ा पंदरा इस्यूएं मेवार मुगल संदिक इनके मद्दे हुई थी अमरे सिंग् परतंब भो जहांगीर महारना परताव युज अकबर जहांगीर वजगत संग् परतंब महारना राज संघ वए अरंगजईब जो मेवाड मुगल संदी कब हुई थी 1615 में इनके बद्धे हुई थी तो ये अमर सिंग पर्थम और जहांगीर के बीच में अमर सिंग पर्थम और जहांगीर के बीच में हुई थी मेवाड मुगल संदी अठारा नमबर प्रसन है मेवाड के महालना परताब की विरुद मोगल समराथ अकबर के अंतिम आकण्व का नेतरतों क्षिने किया था महान सिंग प्रोडर्मरल जगनात कच्वा जलाल खा तो राइट अंसर क्या बजाएगा जगनात कच्वा हा ठीक है देखो जगनात कच्वा वे सयद राजू 5 दिसंबर 1524 को शेना लकर की मवाड की तरफ रवाना हो थी और 1585 इस्यू में अकबर का परताब की विरुद अंतिम परियास्ता जगनात कच्वा की मांडल गर में मर्तियू भी हो गई थी ठीक है तो राइट अंसर है तीन नमबर हाकिम खान वे महालना परताब उदेश सिंग वे हाजी खान अमर सिंग परतम हुए हाकिम खान महालनुक माव महमुद घिल जी तो हर मारा का जो यूद्ध हो आता साती हूं यह वाता है उदेश सिंग वे हाजी खान के बीच में ठीक है दो नमबर बीस नमबर क्यूशन देखे चित्तोर का तीसरा साका कब हो अता देखो 156626, 351, 253525, 56826 चित्तोर का तीसरा साका कब हो अता तरह का राइट आंचर है 156826 के अंदर ठीक है सलिए नेक्स्ट क्यूशन देखे किस नमबर मेवाड की राजकुमारी करशना कुमारी जिसके विवा को लेकर जेपूर्व जोदपूर के मद्दे संगर्श हुआ यह मेवाड के किसा सगे पुद्री थी कौन करशना कुमारी महारन भीम सिंग महारन जवान सिंग महारन रणा स्वरुप सिंग और महारना संभू सिंग तो कर्षणा पमारी किसी पुद्री थी यह थी महारना भीम सिंग की ठीक है किसी थी महारना भीम सिंग की देखो यह जो कर्षणा कमारी थी इसके सगाई हुथी महारना भीम सिंग के चाथ में ठीक है फिर राज कुमारी की सिगाई जेपुर् की जगत सिंह की स्याथ कर दी जिसके करद भीम सिंह के भाईता रतन कौन मान सिंह को बुरा लगा। जिसन फोर करतं की करद गिंगो लेकले रत 18 587 सौचा सकरीनल channels किक्रता तो गया होजाए गया गया ज़ें आपर किसकी है। र्वाइन के है कुबर परत्वि राज के। कर देविश नमबर केुशन देखे चितोड की दूसरे साके में देवलिया, परताव किरो के महा रूना का परती निवि बनाया गया था। तो रहना सज्जा सिंग् विक्रम दिते रावत बाग सिंग् पदम्शा बताओ देखो चित्तोड के दूसरे साके में देवलिया परताब गड़ को ठीक है यहाँ पर आजाए परताब गड़ को महारनोत किया प्रतिनिती बनाया गया था तो क्या जाएगा यहाँ पर रावत ब सिंग को देखो दूसरे साके में करमावती ने उने दोनों पुत्रों विक्रम दितेव उदे सिंग को उनके ननिहार बूदी बेज दिया था ठीक है सोबस नमबर परसन ना है कि मेवाल का वह साथ सक जिसने अपनी पतनी तारा के नाम पर तारागड के लिए का निर्मान करवाये था महारना राइमल, महारना संग्राम सिंग, कोवर परतिवराज, महारना बीम सिंग तो यहाँ पर रायट आंसर है कोवर पर्तिव राजने किसने करवायता पर्तिव राजने 25 नमर के उसने मेवार चितरकला शेली का ताड़ पत्र 25 प्रथम उपलब्द ग्रंत स्रावक पर्तिक कर्मान सुत्र चोणी किसके सासन कालमी चितरित हुआ था तेज सिंग, समर सिंग, समंत सिंग, रतन सिंग तो यह का रायट आंसर हो जाएगा तेज सिंग 26 नमर के उसने है अलदी काटी के युद्व में महारना परताब के गायल होने के बाद उन्हें राण सेतर से बाहर निकालने पर किसने महारना परताब का स्थान लिया था रावत बाग सिंग, सक्ति सिंग, जाला बिदा, पठान हकीम का सूर तो राइट आंसर है जाला बिदा ने ठीक है युद्व में परताब की गायल होने पर बड़ी सादली के जाला बिदा ने राज सिंग का यहां पर राज सिंग दान किया था और महारना परताब को युद्दी की मेदान से बाहर निकाला था और बिदा मुगल शेना से लड़िते वी यहां पर वीर गतिगो प्राप्त हुए थे ठीक है इन्होंने राचिन दानी किया था 27 नमर क्यूशन है नेमल में से किसे मेवाल का उद्धार कहा जाता है महारा परताब बामाशा ताराचंद को वर चूड़ा तो मेवाल का उद्धार कोन है बामाशा तेक कोन है बामाशा अगला परसंद देखिए 28 नमर निम्लिक्त में से कीस राजपूत शासके ने विजे कटकाटो की पादी धान की थी महारना सांगा, महारना कुंबा, महारना राज सेंग, संगराम सेंग दिते तो यहाँ पर जागा महारना राज सेंग ठीक है वह सासक जिसने 1188 इस्व में वट प्रदग्यानी बड़ोधा को अपनी राजदनी बनाया था सेम सिंग, रन सिंग, सामन्त सिंग, समर सिंग तुसकर राइटांसर है सामन्त सिंग प्रसन नमबर तीस निमिन में से किसे सनी का भगव भगनावसेस कहा जाता है सेनी को का भगनावसेस महाना परताब, महाना सांगा, महाना कुमबा, महाना विक्रमा देते तो सेनी को का भगनावसेस कहते हैं महाना सांगा को महाना सांगा ने युद्ध में अपना एक हाथ वह पेर गवाद्याव तदा ठीक है और शरीर पर असी से दिगाव हो गए थे फिर भी सेने की तरह चुद्ध से में युद्ध में लड़ता रहा और इसी कान इसको सेनेगों का बागुनावसिस भी कहा गया था इसको माना सांगा को तो यह मातवपूर 30% थे गुईल राजनस को लेकर के तो आपने कितने स बैस्ट सीरीज के लिए आप जरू जूड़े चैनल से ठीक है वाकिया आप पढ़ते रही है और अपनी त्यारी में बैस्त रही है धन्यवाद